पर्यावरण की स्थिति को सुधारने के लिए कई उपाय किए जा सकते हैं, जिनमें निम्नलिखित शामिल है। वन, वृक्षारोपण। वृक्षारोपण से कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण होता है और जैव विविधता को बढ़ावा मिलता है। अधिक पेड़ लगाने से वायु की गुणवत्ता में सुधार होता है और जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को कम किया जा सकता है। दो, नवीकरणीय ऊर्जा का उपयोग। सौर, पवन और जल ऊर्जा जैसे नवीकरणीय स्रोतों का उपयोग करने से जीवाश्म ईंधनों पर निर्भरता कम होती है, जिससे प्रदूषण और ग्रीनहाउस गैसों का उत्सर्जन घटता है। थ्री, सतत कृषि। कृषि सतत प्रथाओं को अपनाने से मिट्टी की गुणवत्ता में सुधार होता है और जल का संरक्षण होता है। जैविक खेती और फसल रोटेशन जैसी तकनीकों का उपयोग किया जा सकता है। जल संरक्षण। जल का विवेकपूर्ण उपयोग और पुनर्चक्रण से जल संकट को कम किया जा सकता है। वर्षा जल संचयन और जल पुनर्चक्रण के उपायों को अपनाना आवश्यक है। फाइव, जन जागरूकता। लोगों को पर्यावरण संरक्षण के महत्व के बारे में जागरूक करना और उन्हें जिम्मेदार बनाने के लिए शिक्षा आवश्यक है। सिक्स, प्रदूषण नियंत्रण। उद्योगों में प्रदूषण नियंत्रण तकनीकों का उपयोग करना और कचरे का प्रबंधन करना महत्वपूर्ण है। प्लास्टिक के उपयोग को कम करने के लिए वैकल्पिक सामग्रियों का उपयोग किया जाना चाहिए। नीतियों का कार्यान्वयन। सरकारों को पर्यावरण संरक्षण के लिए सख्त नीतियां बनानी चाहिए और उनका प्रभावी कार्यान्वयन सुनिश्चित करना चाहिए। इन उपायों को अपनाकर हम पर्यावरण की स्थिति में सुधार कर सकते हैं और आने वाली पीढ़ियों के लिए एक स्वस्थ और सुरक्षित पर्यावरण सुनिश्चित कर सकते हैं। पर्यावरण की स्थिति को सुधारने के लिए कुछ सबसे प्रभावी कार्य हो सकते हैं। वन, वृक्षारोपण। वृक्षारोपण से कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण होता है और जैव विविधता को बढ़ावा मिलता है। अधिक पेड़ लगाने से वायु की गुणवत्ता में सुधार होता है और जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को कम किया जा सकता है। नवीकरणीय ऊर्जा का उपयोग। सौर, पवन और जल ऊर्जा जैसे नवीकरणीय स्रोतों का उपयोग करने से जीवाश्म ईंधनों पर निर्भरता कम होती है, जिससे प्रदूषण और ग्रीनहाउस गैसों का उत्सर्जन घटता है। थ्री, सतत कृषि। कृषि में सतत प्रथाओं को अपनाने से मिट्टी की गुणवत्ता में सुधार होता है और जल का संरक्षण होता है। जैविक खेती और फसल रोटेशन जैसी तकनीकों का उपयोग किया जा सकता है। जल संरक्षण। जल का विवेकपूर्ण उपयोग और पुनर्चक्रण से जल संकट को कम किया जा सकता है। वर्षा जल संचयन और जल पुनर्चक्रण के उपायों को अपनाना आवश्यक है। फाइव, जन जागरूकता। लोगों को पर्यावरण संरक्षण के महत्व के बारे में जागरूक करना और उन्हें जिम्मेदार बनाने के लिए शिक्षा आवश्यक है। इन उपायों को अपनाकर हम पर्यावरण की स्थिति में सुधार कर सकते हैं और आने वाली पीढ़ियों के लिए एक स्वस्थ और सुरक्षित पर्यावरण सुनिश्चित कर सकते हैं।
पर्यावरण की स्थिति को सुधारने के लिए कुछ प्रभावी व्यावसायिक कार्य हो सकते हैं। वन, नवीकरणीय ऊर्जा का उपयोग। कंपनियों को अपने संचालन में सौर, पवन और जल ऊर्जा जैसे नवीकरणीय स्रोतों का अधिक से अधिक उपयोग करना चाहिए। इससे जीवाश्म ईंधनों पर निर्भरता कम होगी और ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन घटेगा। द ऊर्जा दक्षता। कंपनियों को अपने उपकरणों और प्रक्रियाओं में ऊर्जा दक्षता लाने के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग करना चाहिए। इससे ऊर्जा की खपत कम होगी और पर्यावरण परिवर्तन एक महत्वपूर्ण विषय है जो आज की दुनिया में चर्चा का केंद्र बना हुआ है।
लागत।
ये न केवल प्राकृतिक प्रक्रियाओं का परिणाम है, बल्कि मानव गतिविधियों के कारण भी होता है। इस निबंध में हम पर्यावरण परिवर्तन के विभिन्न पहलुओं पर चर्चा करेंगे, जिसमें इसके कारण, प्रभाव और समाधान शामिल हैं। पर्यावरण परिवर्तन के कारण। वन, जलवायु परिवर्तन। जलवायु परिवर्तन का मुख्य कारण ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन है, जो औद्योगिकीकरण, परिवहन और कृषि से उत्पन्न होता है। ये पृथ्वी के तापमान को बढ़ाता है और मौसम के पैटर्न को बदलता है। दो, वनों की कटाई। वनों की कटाई से न केवल जीवों का निवास स्थान नष्ट होता है, बल्कि ये कार्बन डाइऑक्साइड के स्तर को भी बढ़ाता है। इससे जलवायु परिवर्तन में तेजी आती है। प्रदूषण। औद्योगिक अपशिष्ट, प्लास्टिक और रासायनिक पदार्थों का उत्सर्जन पानी, वायु और मिट्टी को प्रदूषित करता है, जिससे पारिस्थितिकी तंत्र प्रभावित होता है। जनसंख्या वृद्धि। जनसंख्या के बढ़ने से संसाधनों की मांग में वृद्धि होती है, जिससे प्राकृतिक संसाधनों का अत्यधिक उपयोग होता है। पर्यावरण परिवर्तन के प्रभाव। जलवायु परिवर्तन। जलवायु परिवर्तन के कारण अत्यधिक मौसम की घटनाएँ जैसे बाढ़, सूखा और तूफान बढ़ रहे हैं। इससे कृषि उत्पादन पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। टू, पारिस्थितिकी का नुकसान। कई प्रजातियां विलुप्त विलुप्त हो रही हैं, जिससे जैव विविधता में कमी आ रही है। यह पारिस्थितिकी तंत्र के संतुलन को बिगाड़ता है। थ्री, स्वास्थ्य पर प्रभाव। प्रदूषण और जलवायु परिवर्तन से स्वास्थ्य समस्याएँ जैसे श्वसन रोग, हृदय रोग और मानसिक स्वास्थ्य समस्याएँ बढ़ रही हैं। आर्थिक प्रभाव। पर्यावरण परिवर्तन से कृषि, पर्यटन और अन्य उद्योग प्रभावित होते हैं, जिससे आर्थिक नुकसान होता है। समाधान। स्वच्छ ऊर्जा का उपयोग। नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों जैसे सौर, पवन और जल ऊर्जा का उपयोग करके ग्रीनहाउस गैसों के उत्सर्जन को कम किया जा सकता है। वृक्षारोपण। वृक्षारोपण से कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण होता है और जैव विविधता को बढ़ावा मिलता है। थ्री, सतत विकास। संसाधनों का सतत उपयोग सुनिश्चित करने के लिए सतत विकास की नीतियों को अपनाना आवश्यक है। जन जागरूकता। लोगों को पर्यावरण संरक्षण के महत्व के बारे में जागरूक करना और उन्हें पर्यावरण के प्रति जिम्मेदार बनाना आवश्यक है।
निष्कर्ष पर्यावरण परिवर्तन एक गंभीर समस्या है जो मानवता के लिए कई चुनौतियाँ प्रस्तुत करती है। इसके प्रभावों को कम करने के लिए हमें सामूहिक प्रयास करने की आवश्यकता है। यदि हम आज सही कदम उठाते हैं तो हम एक स्वस्थ और संतुलित पर्यावरण की ओर अग्रसर हो सकते हैं। पर्यावरण की सुरक्षा केवल एक जिम्मेदारी नहीं, बल्कि हमारे भविष्य की सुरक्षा भी है। पर्यावरण परिवर्तन एक महत्वपूर्ण विषय है जो आज की दुनिया में चर्चा का केंद्र बना हुआ है। ये न केवल प्राकृतिक प्रक्रियाओं का परिणाम है, बल्कि मानव गतिविधियों के कारण भी होता है। इस निबंध में हम पर्यावरण परिवर्तन के विभिन्न पहलुओं पर चर्चा करेंगे, जिसमें इसके कारण, प्रभाव और समाधान शामिल हैं। पर्यावरण परिवर्तन के कारण। वन, जलवायु परिवर्तन। जलवायु परिवर्तन का मुख्य कारण ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन है, जो औद्योगिकीकरण, परिवहन और कृषि से उत्पन्न होता है। ये पृथ्वी के तापमान को बढ़ाता है और मौसम के पैटर्न को बदलता है। दो, वनों की कटाई। वनों की कटाई से न केवल जीवों का निवास स्थान नष्ट होता है, बल्कि यह कार्बन डाइऑक्साइड के स्तर को भी बढ़ाता है। इससे जलवायु परिवर्तन में तेजी आती है। प्रदूषण। औद्योगिक अपशिष्ट, प्लास्टिक और रासायनिक पदार्थों का उत्सर्जन पानी, वायु और मिट्टी को प्रदूषित करता है, जिससे पारिस्थितिकी तंत्र प्रभावित होता है। जनसंख्या वृद्धि। जनसंख्या के बढ़ने से संसाधनों की मांग में वृद्धि होती है, जिससे प्राकृतिक संसाधनों का अत्यधिक उपयोग होता है। पर्यावरण परिवर्तन के प्रभाव। जलवायु परिवर्तन। जलवायु परिवर्तन के कारण अत्यधिक मौसम की घटनाएँ जैसे बाढ़, सूखा और तूफान बढ़ रहे हैं। इससे कृषि उत्पादन पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। टू, पारिस्थितिकी का नुकसान। कई प्रजातियाँ विलुप्त विलुप्त हो रही हैं, जिससे जैव विविधता में कमी आ रही है। यह पारिस्थितिकी तंत्र के संतुलन को बिगाड़ता है। थ्री, स्वास्थ्य पर प्रभाव। प्रदूषण और जलवायु परिवर्तन से स्वास्थ्य समस्याएँ जैसे श्वसन रोग, हृदय रोग और मानसिक स्वास्थ्य समस्याएँ बढ़ रही हैं। आर्थिक प्रभाव। पर्यावरण परिवर्तन से कृषि, पर्यटन और अन्य उद्योग प्रभावित होते हैं, जिससे आर्थिक नुकसान होता है। समाधान। स्वच्छ ऊर्जा का उपयोग। नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों जैसे सौर, पवन और जल ऊर्जा का उपयोग करके ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम किया जा सकता है। वृक्षारोपण। वृक्षारोपण से कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण होता है और जैव विविधता को बढ़ावा मिलता है। थ्री, सतत विकास। संसाधनों का सतत उपयोग सुनिश्चित करने के लिए सतत विकास की नीतियों को अपनाना आवश्यक है। जन जागरूकता। लोगों को पर्यावरण संरक्षण के महत्व के बारे में जागरूक करना और उन्हें पर्यावरण के प्रति जिम्मेदार बनाना आवश्यक है।
निष्कर्ष पर्यावरण परिवर्तन एक गंभीर समस्या है जो मानवता के लिए कई चुनौतियां प्रस्तुत करती है। इसके प्रभावों को कम करने के लिए हमें सामूहिक प्रयास करने की आवश्यकता है। यदि हम आज सही कदम उठाते हैं तो हम एक स्वस्थ और संतुलित पर्यावरण की ओर अग्रसर हो सकते हैं। पर्यावरण की सुरक्षा केवल एक जिम्मेदारी नहीं, बल्कि हमारे भविष्य की सुरक्षा भी है। सहारा मरुस्थल अफ्रीका के उत्तरी हिस्से में स्थित दुनिया का सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल है। यह 9.2 मिलियन वर्ग किलोमीटर से अधिक का विशाल क्षेत्र कवर करता है और अफ्रीकी महाद्वीप के कुल क्षेत्र का 31 परसेंट हिस्सा है। सहारा मरुस्थल मुख्य रूप से चट्टानी हमारा पत्थर के पठार है। रेत की टीलियों या रेत के समुद्र केवल एक छोटा हिस्सा है। हालांकि कई रेत की टीलियां 580 मीटर 59 फीट से अधिक ऊंची हैं। हवा या दुर्लभ वर्षा मरुस्थल की विशेषताओं को आकार देती है। रेत की टीलियां, टीले के क्षेत्र, रेत के समुद्र, पत्थर के पठार, गिट्टी के मैदान, शुष्क घाटियां वादी, शुष्क झीलें, ओएड और नमक के मैदान, शट या चोट। मरुस्थल से कई गहराई से काटे गए पर्वत उभरते हैं, जिनमें से कई ज्वालामुखी हैं, जैसे कि एयर पर्वत, सहारा एटलस, तिबेस्ती पर्वत, अदरार डे सेफोरास और लाल सागर के पहाड़। सहारा में सबसे ऊंचा शिखर एमिकॉसी, उत्तरी चाड में तिबेस्ती श्रृंखला में एक डाल ज्वालामुखी है। मध्य सहारा अत्यधिक शुष्क है, जहां वनस्पति कम है। मरुस्थल के उत्तरी और दक्षिणी हिस्सों, साथ ही ऊंचाइयों में कम घास के क्षेत्र और मरुस्थली झाड़ियों के क्षेत्र हैं, जहां नमी इकट्ठा होती है। मध्य अत्यधिक शुष्क क्षेत्र में महान मरुस्थल के कई उप विभाजन हैं। तानेजरोफ्ट, ता टेनेरे, लीबियाई मरुस्थल, पूर्वी मरुस्थल, नूबियाई मरुस्थल और अन्य। ये अत्यधिक शुष्क क्षेत्र अक्सर कई सालों तक बारिश नहीं होने देते हैं। सहारा मरुस्थल में रहने वाले लोग विभिन्न मूल के हैं। उनमें अमाजिक, जिनमें तुआरेग शामिल हैं, विभिन्न अरबीकृत अमाजिक समूह जैसे कि हसानिया बोलने वाले और अरब शामिल हैं। मरुस्थल में जीवन कठोर है, लेकिन कुछ प्रजातियां इन कठोर परिस्थितियों में जीवित रहने के लिए अनुकूलित हो गई। कैनरी फॉक्स अपने विशाल कानों का उपयोग गर्मी को कम करने और रेत के नीचे शिकार को सुनने के लिए करता है। हैरिस हॉक्स समूहों में शिकार करते हैं और बड़ी शिकार को अपने साथियों के साथ साझा करते हैं। रेगिस्तानी बिल्ली मरुस्थलों में रहने वाली एकमात्र बिल्ली प्रजाति है। वह रात में शिकार करती है और दिन में छाया में छिपी रहती है। सहारा मरुस्थल में जीवन के अध्ययन से हमें इन कठोर वातावरणों में जीवित रहने के तरीकों के बारे में बताया जाता है। ये पारिस्थितिकी तंत्र पृथ्वी के लिए महत्वपूर्ण है और हमें उन्हें संरक्षित करने और उनके महत्व के बारे में जागरूक होने की आवश्यकता है। सहारा मरुस्थल का इतिहास विविध और जटिल है, जो हजारों वर्षों से विकसित होता रहा है। प्राचीन काल सहारा का क्षेत्र पहले एक हरा भरा क्षेत्र था, जहां नदियां बहती थीं और वनस्पति प्रचुर मात्रा में थी। लगभग थाउजेंड वर्ष पहले ये क्षेत्र शिकार और कृषि के लिए उपयुक्त था।
जलवायु परिवर्तन लगभग 5000 वर्ष पहले जलवायु परिवर्तन के कारण यह क्षेत्र धीरे धीरे शुष्क होने लगा। इससे वनस्पति और जल स्रोतों की कमी हुई, जिससे मानव बस्तियाँ भी खत्म होने लगीं। प्राचीन सभ्यताएँ सहारा के आसपास कई प्राचीन सभ्यताएँ विकसित हुई, जैसे कि मिस्र की सभ्यता। ये सभ्यताएँ सहारा के किनारे पर स्थित नदियों के आसपास बसी थीं। व्यापार मार्ग सहारा ने प्राचीन व्यापार मार्गों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सोने, नमक और अन्य वस्तुओं का व्यापार करने के लिए कारवां सहारा के माध्यम से यात्रा करते थे। औपनिवेशिक काल नाइनटीन सदी में यूरोपीय शक्तियों ने सहारा के कुछ यह उत्तर हिंदी में लिखा गया है। मरुस्थल क्या है? पल पृथ्वी के सबसे कठोर और कठिन पर्यावरणों में से एक है। वे अत्यधिक गर्मी, शुष्कता और पानी की कमी का सामना करते हैं। हालाँकि मरुस्थल जीवन से भरपूर होते हैं और कई प्रकार के पौधे और जानवर इन कठोर परिस्थितियों में जीवित रहते हैं। मरुस्थल पृथ्वी के कुल भूमि क्षेत्र का एक पांचवां हिस्सा कवर करते हैं। वे प्रत्येक महाद्वीप पर पाए जाते हैं। एक स्थान जो प्रतिवर्ष सेमी से कम वर्षा प्राप्त करता है, उसे मरुस्थल माना जाता है। मरुस्थल को नमी घाटा के रूप में वर्गीकृत किया जाता है, जिसका अर्थ है कि वे वार्षिक वर्षा से अधिक नमी को वाष्पीकरण के माध्यम से खो सकते हैं। मरुस्थलों में जीवन की अनुकूलन। मरुस्थलों में जीवन के अनुकूलन के कुछ उदाहरण हैं। पौधों में अनुकूलन, पत्तियों का छोटा आकार और मोमी कोटिंग जो पानी को बनाए रखने में मदद करती है। कांटेदार तने जो पानी का भंडारण करते हैं, जैसे कि कैक्टस, गहरी जड़ें जो भूमिगत पानी तक पहुँच सकती हैं। धीमी वृद्धि दर कुछ पौधे केवल वर्षा के बाद ही अंकुरित होते हैं और फूल खिलाते हैं। जानवरों में अनुकूलन रात में शिकार करना और दिन में छिपना पानी की कमी में जीवित रहने के लिए।